आज हम आपके साथ बहुत ही आसान लेकिन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी नाश्ते की रेसिपी शेयर करने वाले हैं, जिसे हम बची हुई रोटियों से बनाएँगे। तो यदि आपकी भी रोटी कभी बच जाए तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करके देखिएगा। तो फिर चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं और जल्दी से इस चटपटे नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। तो आज के इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में हम डेढ़ से दो छोटी चम्मच ऑयल डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें दो चुटकी हींग, आधी छोटी चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच राई और इसी के साथ एक छोटी चम्मच साबुत धनिया डाल देंगे। लेकिन धनिया को हाथ से थोड़ा सा क्रश करते हुए डालेंगे। इसके बाद हमने दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू लिए हैं। आलू को हमने कद्दूकस करके पानी में डाल दिया था ताकि ये काले नहीं पड़े। यदि आप आलू खाना पसंद नहीं करते हैं तो आलू के बजाय चाहे तो यहाँ पर लौकी को कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। अब हम इसमें दो से तीन चुटकी हल्दी पाउडर और इसी के साथ स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे ताकि आलू जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। हमें आलू को बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस इन्हें हल्का सा सॉफ्ट ही करना है। तो गैस का फ्लेम मीडियम लो कर लेंगे और इन्हें ढक करके पकने देंगे। लगभग तीन से चार मिनट लगेंगे आलू को पकने में और आप देख सकते हैं कि आलू अच्छे से सॉफ्ट होने लग गए हैं। तो बस इतना ही हम इन्हें पकाएँगे। अब हम इसमें एक मीडियम साइज़ की हरी मिर्ची डाल देंगे। इसी के साथ एक छोटी साइज़ की शिमला मिर्च ली है, इसे भी बिल्कुल बारीक कट कर लिया है। इसके बाद हमने यहाँ पर एक मीडियम साइज़ का बारीक कट किया हुआ प्याज भी लिया है। इसे थोड़ा सा और चटपटा बनाने के लिए हम इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। यदि आप ज़्यादा तीखा पसंद नहीं करते हैं तो इसे स्किप कर सकते हैं। सभी चीज़ों को मिलाकर हम गैस बंद कर देंगे क्योंकि हमें शिमला मिर्च और प्याज को पकाना नहीं है। इसी के साथ थोड़ी सी धनिया पत्ती और डाल देंगे जिससे इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो चलिए चार से पाँच मिनट लगे हैं और मसाला बनकर तैयार हो चुका है। इसे हम रख देते हैं साइड में और इसके बाद एक बाउल में हम आधा कप बेसन, स्वाद अनुसार नमक, एक चौथाई छोटी चम्मच Chilli Flakes, एक चौथाई छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें इसका घोल तैयार करना है। लेकिन घोल बहुत ज़्यादा पतला या बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं रखना है। बस इस तरीके से हमें पकौड़े की तरह ये घोल बनाकर तैयार कर लेना है। इसके बाद हम इसमें दो से तीन चुटकी हल्दी पाउडर, इसी के साथ में थोड़ी सी धनिया पत्ती और दो चुटकी हींग भी डाल देंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक छोटी चम्मच ऑयल लिया है। ऑयल डालने से नाश्ता ऊपर से तो क्रिस्पी बनता है लेकिन अंदर से काफ़ी सॉफ्ट बनता है। तो लीजिए सभी चीज़ों को हमने मिला लिया है और ये घोल भी बनकर तैयार हो चुका है। चलिए इसे भी हम रख देते हैं साइड में। इसके बाद बारी आती है रोटियों की। तो आज का नाश्ता हम इन्हीं बची हुई रोटियों से बना रहे हैं। वैसे तो आप बची हुई रोटी को दूध, छाछ, अचार या जीरावन किसी के साथ भी खा सकते हैं, लेकिन आज हम इन्हीं रोटियों से बहुत ही स्पेशल नाश्ता बनाने वाले हैं जिसे बच्चे से लेके बड़े सभी शौक से खाएंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि रोटी के आधे हिस्से में हमने हरे धनिया की चटपटी चटनी और बाकी आधे हिस्से में हमने टोमेटो केचप लगाया है। यदि आप चाहें तो इसकी बजाय इमली की चटनी भी लगा सकते हैं। और इसके ऊपर हमने जो मसाला बनाकर तैयार कर रखा था वो डाल देंगे, लेकिन बहुत ज़्यादा मसाला आप इस पर नहीं डालें वरना रोटियां टूट सकती है। तो लगभग दो से तीन छोटे चम्मच मसाला डालकर हमने पूरी रोटी पर अच्छे से फैला लिया है। अब हमें इसे करना है फोल्ड। तो धीरे से हम इसे फोल्ड कर लेंगे और इस तरीके से इसका रोल बनाकर तैयार कर लेंगे, क्योंकि अब हमें रोटी को कट करना है। तो मैं यहाँ पर एक रोटी के चार से पाँच हिस्से कर रही हूँ, लेकिन आप अपने हिसाब से इसे और भी ज़्यादा छोटे या बड़े पीस में कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से छोटे-छोटे से रोल बनकर तैयार हो गए हैं। इसी तरीके से मैं बाकी सारी ही रोटियों को कट कर लूँगी। कैंची से कट करना ज़्यादा आसान है। तो ये लीजिए, हमने सारी ही रोटियों के छोटे-छोटे से रोल बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलिए अब जल्दी से नाश्ता बनाना शुरू करते हैं, क्योंकि इस तरफ हमने बेसन का घोल भी बनाकर तैयार कर रखा है। बस एक एक रोल उठाना है और घोल में तुरंत ही डिप करके निकाल लेना है, क्योंकि हमने पहले ही ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था और ऑयल भी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इस नाश्ते के लिए आप ठंडा ऑयल बिल्कुल भी यूज़ नहीं करें, वरना नाश्ता बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाएगा। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाए तब एक एक करके ये रोल ऑयल में डाल देंगे और इन्हें उलट पुलट करते हुए मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे,
जब तक कि इनका कलर हल्का सा चेंज नहीं हो जाता है या फिर ये अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाते हैं। इससे पहले भी मैंने बची हुई रोटियों से कई तरह की रेसिपी शेयर की है और उन सभी को आपने काफ़ी पसंद भी किया है। तो एक बार इस तरीके से भी ये बची हुई रोटियों से पॉकेट्स बनाकर ज़रूर से देखिएगा। बच्चे से लेके बड़े सभी इन्हें बड़े शौक से खाएंगे और इन्हें देखकर कोई कह नहीं पाएगा कि आपने इन्हें बासी रोटियों से बनाया है। तो ये लीजिए, हमारा नाश्ता बनकर तैयार हो चुका है और कितना बढ़िया इनका कलर आया है। इसको देखते ही बस खाने का मन तो होने ही लगा होगा। तो फिर चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हैं और जल्दी से इन्हें निकाल लेते हैं। ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से कई लेयर्स वाले ये पॉकेट्स आप फ्राई की हुई हरी मिर्ची के साथ खाइए, ये खाने के स्वाद को और बढ़ा देंगे। तो आशा करती हूँ कि आपको मेरी ये आज की रेसिपी पसंद आई होगी और आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करके देखेंगे। यदि आपको मेरी ये आज की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ आप इसे एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।